दिग्गज अभिनेत्री सुलोचना दीदी का निधन, अमिताभ बच्चन से लेकर राजेश खन्ना तक बड़े स्टार संग कर चुकी हैं काम। हिंदी और MarathiCinema में अपने सौम्य और मासूम अभिनय से लाखों प्रशंसकों का दिल जीतने वाली दिग्गज अभिनेत्री सुलोचना दीदी व Sulochana Latkar का मुंबई के शुश्रूषा अस्पताल में वृद्धावस्था में निधन हो गया। वह चौरानवे साल की थीं। अभिनेत्री Sulochana Latkar ने अमिताभ बच्चन, धर्मेंद्र और दिलीप कुमार जैसे दिग्गज अभिनेताओं के साथ फिल्में की हैं। अभिनेत्री सुलोचना का जन्म 30 जुलाई 1928 को बेलगाम के चिकोडी तालुका के खटकलरत गांव में हुआ था। उन्होंने 1943 में फिल्म जगत में अपनी शुरुआत की। उन्हें भालजी पेंढारकर से मार्गदर्शन मिला। उन्होंने मराठी और हिंदी फिल्मों में विभिन्न भूमिकाएं निभाईं। अभिनेत्री के रूप में उनकी भूमिकाएं यादगार बन गईं। सुलोचना दीदी, Sulochana Latkar की छवि लाखों फिल्म देखने वालों के मन में आज भी वैसी ही है। उन्होंने पर्दे पर सौम्य, शांत और प्यार करने वाली मां का बखूबी चित्रण किया। उन्नीस सौ तिरपन चौवन में सुलोचना की भाभी की चूड़ियां, मीठ भाकर, शक्ति जौ बहुत लोकप्रिय रहीं। इसके बाद उनके प्रदर्शन का ग्राफ ऊपर की ओर बढ़ता चला गया। संगते आयका, मोलकरीन, मराठा टिटुका मेलवावा, साड़ी मनसम, एकती सुलोचना दीदी के करियर की सबसे यादगार फिल्में रहीं। सुलोचना दीदी ने मराठी फिल्म उद्योग को मशहूर करने के बाद HindiCinema में अपने अभिनय की छाप छोड़ी। सुलो की दीदी की यह फिल्म लोकप्रिय हुई। मोतीलाल के साथ उनकी फिल्म मुक्ति भी लोकप्रिय हुई थी। उसके बाद उन्होंने पृथ्वीराज कपूर, नज़ीर हुसैन, अशोक कुमार के साथ सह कलाकार के रूप में भी काम किया। बतौर हीरोइन उन्होंने 30 से 40 फिल्में की होंगी। उन्होंने उन्नीस सौ उनसठ में आई फिल्म दिल दे के देखो में पहली बार मां का किरदार निभाया था। उसके बाद उन्नीस सौ पचानवे तक उन्होंने कई प्रमुख अभिनेताओं की मां की भूमिका निभाई। उन्होंने मराठी में 50 और हिंदी में 250 फिल्में की हैं। सुलोचना दीदी को 1999 में पद्मश्री और 2009 में महाराष्ट्र भूषण से सम्मानित किया।